सिर्फ एक कप गेहूं के आटे से आज हम बहुत ही स्वादिष्ट और बिल्कुल अलग तरह का नाश्ता की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, जिसमें पकौड़ी और पराठे का स्वाद आएगा, जिसे हम सिर्फ दो चम्मच तेल से बना के रेडी करेंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। और फ्रेंड्स, आप इसे बच्चों के Lunchbox में भी दे सकते हो। तो फ्रेंड्स, देर नहीं करते हैं और अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है जिसे मैंने गैस पे रख दिया है गर्म होने के लिए। उसमें हम थोड़ा सा हींग डाल देंगे और आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे ज़ीरा डाल दिया है। दोनों को थोड़ा सा हम इसे फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद बारीक कटे हुए ग्रीन चिली को मैंने इसमें ऐड किया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे छोटा एक बारीक कट करके मैंने प्याज को ऐड किया है और सभी को हम गोल्डन होने तक यहाँ पे हम फ्राई कर लेंगे। हमारा प्याज यहाँ पे फ्राई हो गया है फ्रेंड्स। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट है, मैं वो यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, उसे हम डाल देंगे और इसके साथ अच्छे से हम इसे भी फ्राई कर लेना है ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो बहुत अच्छे से निकल जाए। आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर का यूज़ किया है। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे दो उबले हुए आलू हैं जिसे मैंने ग्रेट करके यूज़ किया है, तो मैं अब इसे डाल दूँगी। ये मीडियम साइज़ के दो उबले हुए आलू थे और मैंने जिसे ग्रेट कर लिया है। अब इसे डाल देंगे और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्टफिंग आप सब्जियों की भी स्टफिंग यहाँ पे आप बना सकते हो, लेकिन मैंने आज यहाँ पे आलू की स्टफिंग की है जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स आप स्टफिंग जितना ज़्यादा अच्छा और टेस्टी बना के रेडी करेंगे आपका नाश्ता भी उतना ही ज़्यादा अच्छा बनेगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक ऐड कर दिया। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया आप इसमें ज़रूर डालें। उसके बाद हम इसे सब बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी स्टफिंग रेडी है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, मैं एक बड़ा सा बाउल ली हूँ जिसमें एक कप मैंने गेहूं का आटा लिया है। दो से तीन चम्मच यहाँ पे मैंने सूजी का यूज़ किया है। थोड़ा सा नमक मैंने ऐड कर दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और उसके बाद यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच करीब मैं ऑयल डाल दूँगी और इसे बहुत अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ती भी इसमें ऐड कर दूँगी जिससे हमारा जो ये नाश्ता है और भी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होगा। और सभी को मैं बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमें बिल्कुल टाइट डो लगा के रेडी करना है। तो फ्रेंड्स अगर आप का आटा थोड़ा सा अगर गीला होता है तो ये बिल्कुल रोटी जैसा हो जाएगा, तो हमारा नाश्ता थोड़ा अच्छा नहीं बनेगा। तो इसलिए यहाँ पे आप आटा को बिल्कुल टाइट लगा के रेडी करें। जिस तरह से आप पूड़ियों के लिए आटा लगाते हो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे आटा लगा के रेडी करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया। अब इसे हम टेन मिनट्स के लिए रेस्ट पे रखते हैं। जब तक मैंने एक बड़ा सा बाउल में यहाँ पे मैंने दो चम्मच के करीब बेसन लिया है, आधा चम्मच के करीब हल्दी डाल दिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है और उसके बाद आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल दिया है।
और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं कटा हुआ हरा धनिया इसमें भी ऐड कर दूँगी और इसका एक गाढ़ा सा घोल बना के हम रेडी करेंगे। तो पहले हम थोड़ा पानी डालेंगे, उसके बाद हम इसमें ज़्यादा पानी डालकर इसे हम घोल बनाएंगे। तो आप देख सकते हो कि फ्रेंड्स इस तरह से आप इसकी थिकनेस को देख सकते हो कितना गाढ़ा में बनाना है। अब हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा आटा भी टेन मिनट्स हो गया है, बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। और जो हमने सूजी डाली थी वो एक्स्ट्रा पानी जो आटे में था वो एब्जॉर्ब कर लिया है, जिससे हमारा आटा और भी ज़्यादा सख्त हो गया है। हमें इसे आटे को थोड़ा सा और मसल लेना है। उसके बाद हम इसके दो बॉल्स बना लेंगे। तो एक बॉल्स को लेके मैं क्या करूँगी, यहाँ पे रोटी का शेप जैसे बना लूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं इस तरह से किस तरह से बेल रही हूँ, मैं इसे बेल लूँगी और इसे ना ही बहुत ज़्यादा मोटा और ना ही बहुत ज़्यादा पतला हमें बनाना है। जिस तरह से आप रोटी बनाते हो बिल्कुल वैसे ही बनाना है। बिल्कुल थोड़ा सा हम इसे और मोटा रखेंगे, रोटी से थोड़ा सा इसे हम मोटा रखेंगे। इसे एक शेप देने के लिए मैंने क्या किया, एक ढक्कन से मैंने इसे गोल शेप में कट कर लिया है और इस तरह से करके मैं सभी यहाँ पे बना के रेडी कर लूँगी। और जो एक्स्ट्रा आटा निकला है फ्रेंड्स उसे हम नेक्स्ट बॉल में ऐड करते जाएंगे। और इस तरह से करके मैंने चार यहाँ पे पराठे बना के रेडी कर लिए हैं। अब हम फोक की हेल्प से क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको हम होल कर देंगे, जिससे जो भी हम इसमें स्टफिंग भरेंगे या स, या फिर हमारा जो नाश्ता है नीचे से भी बहुत अच्छे से पक सके। थोड़ा सा हम इसमें सॉस ऐड कर देंगे और इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे, जो बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है, जिससे ये नाश्ता और भी ज़्यादा चटपटा लगता है। ये आलू हम इसके ऊपर रख कर इसे अच्छे से हम चारों ओर अच्छे से इसे स्प्रेड कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। बिल्कुल ये जो नीचे का लेयर हमने बनाया है बिल्कुल ये क्रस्ट जैसा लगता है, जैसे आप पिज़्ज़ा वगैरह खाते हो बिल्कुल वही टेस्ट आता है। आप इसके ऊपर ना चा, चाहो तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ वगैरह भी स्प्रेड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे विदाउट चीज़ का ही बना रही हूँ। ये देख सकते हो मैं किस तरह से बना रही हूँ और सभी को मैं इस तरह से बना के रेडी कर लूँगी। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स मैंने सभी बना ली। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई हम, आप चाहो तो इसे फ्रेंड्स डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा ऑयल लगता है, तो हम इसे सिर्फ दो चम्मच तेल में ही बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने तेल ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे पैन में डाल देंगे। आप इसे तवे पर भी बना सकते हो फ्रेंड्स। उसके बाद क्या करेंगे हम, जो हमने घोल बना के रखा था हमने बेसन का, उसका हम यूज़ यहाँ पे करेंगे। लेकिन हम यूज़ करेंगे, लेकिन थोड़ा सा जब हमारा ये नीचे से पक जाएगा, सीख जाएगा थोड़ा सा हमारा, उसके बाद ही हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा घोल इस लेकर और इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी, ताकि जो हमारे मसाले हैं, जो हमने आलू की स्टफिंग भरी है, वो बिल्कुल भी ना निकले और बहुत अच्छे से इस सेट हो जाए। और खाने में फ्रेंड्स ये बिल्कुल पकौड़ी जैसा ही इसका फ्लेवर आता है, क्योंकि जो बेसन में हमने जो भी मिक्स किया है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है इस नाश्ते के साथ। और नीचे से जो हमने सूजी में आटे में जो सूजी ऐड किया है, जिससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा अंदर से क्रिस्पी भी बन के रेडी होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। एकदम क्रस्ट जैसा ही लगता है, जैसे पिज़्ज़ा का क्रस्ट होता है वैसा ही लगता है। तो इस तरह से करके मैंने सभी यहाँ पे बना के रेडी कर लिए। सिर्फ दो चम्मच से बना ये नाश्ता फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है और बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है। तो आप भी इसी तरह से ट्राई करें और हेल्दी रहें। और फ्रेंड्स ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों के Lunchbox में भी आप इसे बना के दे सकते हो और इसे आप सुबह के चाय के साथ या शाम के चाय के साथ भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम इसे अलट पलट कर क्रिस्पी होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हो इसका टेक्सचर कितना मस्त आया है। ये पीछे से भी बहुत ज़्यादा क्रंची हुआ है और आगे से भी। बस अब हम इसे कट लगा देंगे। तो आप जिस भी शेप में चाहो आप इसे कट कर सकते हैं। मैं इसे बस दो पीस में अलग ही कर रही हूँ और आप देख सकते हो अंदर का इसका टेक्सचर। और इसमें जो हमने सॉस डाला है इससे ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बस इस तरह से आप भी बनाएं और इंजॉय करें फ्रेंड्स। और इसी तरह से करके मैंने सभी यहाँ पे बना के रेडी कर लिए और अलट पलट कर मस्त गोल्ड क्रिस्पी होने तक हम इसे सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर करें। तो मैंने यहाँ पे सर्व कर लिए हैं फ्रेंड्स। आप इसे मीठी चटनी, तीखी चटनी, जिस भी चटनी के साथ आप इसे सर्व करोगे आप मज़ा ही आ जाएगा। आप इसे जब भी चाहो, आप लंच में, डिनर में आप इसे कभी भी बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है।
तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से बनाएं, बच्चों के Lunchbox में दें, सुबह में नाश्ते में या फिर शाम के चाय के साथ या डिनर लंच में आप इसे कभी भी बना के खा सकते हो। अगर आप वेट लॉस में हो तो भी फ्रेंड्स आप इसे बना के खा सकते हो। बस आलू की फिलिंग के जगह आप यहाँ पे सब्जियों की भी फिलिंग आप कर सकते हैं और उसके बाद जिस तरह से मैंने बताया आप उस तरह से बनाएँ और इंजॉय करें। इसके साथ आपको
आपको सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स इसके साथ। तो बस इस तरह से बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.